महिला आरक्षण विधेयक पर राज्यसभा में जोरदार चर्चा हुई। विपक्षी सांसदों ने महिला बिल का समर्थन करते हुए इसको लागू करने में देरी पर सवाल उठाए। वहीं बिल पर हुई चर्चा में हिस्सा लेते हुए bjp अध्यक्ष जेपी नड्डा ने कहा, हम नियमों से चलते हैं, साल 2019 तक तैंतीस फीसदी महिलाएँ सांसद बनकर आ जाएँगी।
पूर्ण महिला आरक्षण विधेयक पर आज राज्यसभा में जोरदार बहस देखने को मिली। लोकसभा में पारित हुए इस बिल को लेकर राज्यसभा में तमाम पार्टियों के सांसदों ने अपने अपने पक्ष को रखते हुए जोरदार दलीलें पेश की। महिला आरक्षण विधेयक को लेकर आज राज्यसभा में जोरदार बहस देखने को मिली। सबसे पहले कानून मंत्री अर्जुन राम मेघवाल ने बिल पेश किया। इसके बाद congress सांसद रंजीत रंजन ने चर्चा की शुरुआत की। उन्होंने बिल के नाम पर आपत्ति जताते हुए कहा कि महिलाओं को वंदन नहीं, समानता चाहिए।
मैं एक आपत्ति दर्ज कराना चाहती हूं, जिसका नाम आपने दिया है महिला आरक्षण का नारी शक्ति विधेयक। ये नारी शक्ति विधेयक है, लेकिन अपने नाम दे दिया इसका नारी शक्ति वंदन विधेयक। मुझे लगता है ये एक संवैधानिक अधिकार है, ये कोई दैविक वरदान नहीं है, ये कोई प्रधानमंत्री साहब का या आपका दिया हुआ महिलाओं को दया का पात्र नहीं है, ये हमारा एक संवैधानिक अधिकार है। आपने इसका नाम दैविक और दया और पूजा से जोड़ के मुझे लगता है जो आंदोलन का इतिहास था उसको भी खत्म करने की कोशिश की।
वहीं bjp के अध्यक्ष जेपी नड्डा ने बिल पर अपनी बात रखते हुए जोरदार तरीके से विपक्ष की घेराबंदी की। जेपी नड्डा ने कहा कि ये बिल महिलाओं पर एहसान नहीं बल्कि उनका वंदन और अभिनंदन है। अगर ये बिल आज पास होता है तो दो हज़ार उनतीस तक तैंतीस फीसदी महिलाएँ सांसद बनकर आ जाएँगी।
चाहे ज्ञान हो, चाहे विज्ञान हो, चाहे मिलिट्री एजुकेशन हो, चाहे सैन्य सुरक्षा हो, चाहे अर्थ जगत हो, हमें खुशी है कि आज हमारी भारत की महिलाएँ अपने आप को लीडिंग रोल में लेकर के आई हैं और उन्होंने अपने आप को प्रतिस्थापित किया है और सम्मानित स्थान पर लेकर के आई हैं। It is not only the presence but it is the position, वह सम्मानित स्थान जो उनको मिला है, जो उन्होंने हासिल किया है, यह बताता है कि भारतीय नारी किस तरीके से उन्होंने अपना योगदान किया है।
महिला आरक्षण बिल लागू होने में देरी क्यों? आरक्षण बिल में कुछ महिलाओं को आरक्षण क्यों नहीं? विपक्ष के इन सवालों पर राज्यसभा में bjp सांसद और bjp के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा ने जवाब देते हुए कहा कि महिलाओं को किस सीट पर रिजर्वेशन मिले, किस सीट पर नहीं मिलना चाहिए, ये फैसला सरकार नहीं कर सकती, ये फैसला आयोग करेगा। इससे पहले जरूरी है कि पहले जनगणना होनी चाहिए, परिसीमन आए, इसलिए आज बिल पास होने के बाद साल दो हज़ार उनतीस में तैंतीस फीसदी महिलाएँ सांसद बनकर आ जाएँगी और अगर ये बिल आज पास नहीं होता है तो साल दो हज़ार उनतीस में भी तैंतीस फीसदी महिलाएँ सांसद नहीं बन पाएँगी।
वहीं इस दौरान congress अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे ने कबीर का दोहा काल करे सो आज कर सुनाया और तुरंत आरक्षण लागू करने की मांग की। इसके जवाब में जेपी नड्डा ने कहा कि bjp का उद्देश्य राजनीतिक फायदा लेने का नहीं है, सरकार नियमों से काम करती है और पक्का काम करने में विश्वास रखती है। इस पर विपक्षी सांसद नो नो करने लगे तो जेपी नड्डा ने कहा कि नो नो करने वालों को शासन करना नहीं आया, अगर शासन करना आता तो पता होता कि नियम कानून भी कोई चीज है। इस दौरान bjp अध्यक्ष जेपी नड्डा ने राहुल गांधी पर निशाना साधते हुए कहा कि जो सिल्वर स्पून के साथ पैदा होते हैं उन्हें गरीबों की परेशानियां नहीं मालूम होती। एक लीडर को लीडर बनना पड़ता है, सिखाए हुए बयान देने से काम नहीं चलता। जेपी नड्डा ने ओबीसी को लेकर राहुल गांधी के आरोपों का भी जवाब दिया।
जो सेक्रेटरीज हैं वो 1992 बैच के नीचे के लोग हैं, पहले के लोग हैं। अब मैं आपसे, अब मैं आपसे पूछता हूं कि 2004 से, 2004 से 2014 तक कितने सेक्रेटरी ओबीसी थे और कहां थे वो ओबीसी के सेक्रेटरी, किस क्राइटेरिया में थे, जरा हमको इसका, इसका ज्ञानवर्धन कीजिए। देखिए, मैं बार-बार बोलता हूं, लीडर को लीडर बनना पड़ेगा, ट्यूटर से नहीं चलता काम। ये, ये ट्यूटर्ड, ये ट्यूटर्ड स्टेटमेंट से नहीं चलता है काम।
वहीं congress सांसद केसी वेणुगोपाल ने राज्यसभा में कहा कि bjp सरकार ने साल 2014 में महिला आरक्षण बिल लाने का वादा किया था। आपको बिल लाने में 9 साल क्यों लग गए? आपको किसने रोका था? क्या pmmodi नई संसद में आने का इंतजार कर रहे थे? क्या पुरानी संसद में वास्तु दोष था?
But you came in power in 2014. You have given promise to the people of India that we are going to bring women legislation bill, women reservation bill. Who stopped you, sir? From 2014 to 2023, 9 years. Who stopped you to bringing this bill? I would like to know from the Honorable Prime Minister whether he is waited for this new building to introduce this bill. If there any Vastu issue was there in that building, is there? Otherwise, if there is a good muhurta is there for 2023 for this bill? You lost nine and a half years. Now you are telling we are going to implement this 2029.
वहीं महिला आरक्षण बिल पर congress के राज्यसभा सांसद दीपेंद्र हुड्डा ने भी अपनी बात रखी। दीपेंद्र हुड्डा ने कहा कि इसमें bjp की नीयत साफ नहीं है। समाजवादी पार्टी की सांसद डिंपल यादव ने कहा कि जब आप ये आरक्षण लेकर आई हैं और जब आपका अस्तित्व और वर्चस्व ओबीसी मतदाताओं पर आधारित है, आप 10 साल से सरकार में ओबीसी मतदाताओं के दम पर ही हैं, तो फिर आप ओबीसी महिलाओं को राजनीतिक अधिकार क्यों नहीं देना चाहते?
टीएमसी सांसद डेरेक ओब्रायन ने राज्यसभा में कहा कि आज पश्चिम बंगाल में स्वास्थ्य, वित्त, वाणिज्य और उद्योग मंत्रालय का नेतृत्व महिलाएं कर रही हैं, लेकिन bjp को 16 मुख्यमंत्रियों में से एक भी महिला मुख्यमंत्री नहीं मिल सकी और वे हमें महिलाओं के अधिकारों पर उपदेश दे रही हैं। राज्यसभा में आम आदमी पार्टी सांसद संदीप कुमार पाठक ने कहा कि जनगणना और परिसीमन में क्या निकल कर आएगा, क्या पैरामीटर निकल कर आएगा। हम लोकसभा में आज 545 सदस्यों पर महिला आरक्षण बिल लागू क्यों नहीं कर देते, लेकिन इन्हें ये बिल लागू करना नहीं है, केवल राजनीतिक क्रेडिट लेना है। बहरहाल राज्यसभा में महिला आरक्षण विधेयक पर जोरदार बहस देखने को मिली है। जाहिर है चुनावी साल है, पांच राज्यों का चुनावी मुकाबला ज्यादा दूर नहीं है और उसके बाद mission 2024 की तैयारी। ऐसे में महिला आरक्षण विधेयक नई राजनीतिक धार के साथ तैयार है और इसको लेकर क्रेडिट वार भी शुरू हो गई है। कैमरामैन विदर्भ के साथ प्रदीप कुमार, total news, delhi.